चार दिन से अंधेरे में रहने को मजबूर, चार सो परिवार, बार बार भोपाल चिकायत करने पर भी नहीं हो रही, सुनवाई हो चुका है हजारों का नुकसान शेहर के स्थेत नोहरी बच्छोरा में विद्धुत विभाग का ट्रांस्फोर्मिशन का नूट्रल सौकेट उड़ जाने से शेतर में उचानक हाई वोल्टेज आ गया जिससे लगभग 2500-300 घरों के टीवी, पंखे, कूलर, फ्रेजो और मीटर जल गया है जिसमें लाखो रुपई का नुकसान हो गया है शेतरिय निवासी ने बताया लोग घरों से बाहर निकलाए और कई ने अपने MCB के स्विच ओफ कर दिये उन्होंने बताया वद्दूत विभग के कारण लोगों को लाखो रुपई का नुकसान हुआ है वही शेतरिय वासी का कहना है कि चार दिन से लाइटना होने के चलते साब बिच्चू का डर बना रहता है जुसके शुकायत हमने कई बार भोपाल की है पर आज तक हमारी समस्या का समाधान नहीं हुआ है कि अज़े शोला तारी को एक तम यसी लाइट आई बयानक के हमारे मीटर बीटर सब जल गए पूरी LED बगरा एंटी पंक्वे पंक्वे सब पक्वे और उसके लाइट मतलब आई इम मीटर भी चल गए उसके बाद मैं आज तरह नहीं तक लाइट नहीं आई यह बिद्द कर सब्सक्राइब कर लाइट के लाइट की सबस्या चार दिन से सोला तारीक से लाइट खनावे हमारे जाएट और लाइट आती है तो भी पंक का सब उड़ जाता है पूलर फुके फंका फुके लाइट फुके मीटर चले गए आटे की समस्या चक्कियां बंद पड़ी है पानी की समस्या पूरे गाउं में लाइट खराब है रात में कीरा काटे कितने परिवारों की लाइट नहीं है कम 400 परिवारों भी लाइट नहीं है आपने इसकी सिकाइट किसे की कोई की वह ओलाइन होता सिस्टम तो क्या कहना है उनका करवाते हैं सब्सक्राबी तक कोई समाधान नहीं हुआ को